जोडो जोडो सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शाहिद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सिनियर नेता है शाहिद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो भी सिनियर मेरे। मगर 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 सुनीए तो तो वह जो कष्ठ हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी बोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफिं माँगता हूँ मगर मैने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजे पी के मित्र है आज आज आपको डिनने की जरूद नहीं आज जो मेरा भाशन है जरू मत और आप जरू मत तो आच, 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 कोई घबराने की जरुरत नहीं है, आच मैं अपना भाशन, में जो भाशन है, वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ, तो आप रिलाक्स कर सकते हैं, आप शान्त रह सकते हैं, क्योंकि मेरा भाशन आज, दूसरी डारेक्शन में जा रहा है, प्रुमी ने कहा था, जो शब्त रुमी ने कहा था, जो श्ब्त रुमी ने कहा था, जो शब्त दिल से आते हैं, वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ और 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 मैं और मैं आज मैं आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूंगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूंगा मगर इतना नहीं मारूंगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं ज़रीयर माद ज़रीयर माद अरे रिलाक्स अमंती जिहाइद समाज लेंगे आफ लोगों अरे आप लोगों पिछले साल, 130 दिन के लिए, मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया, अकेला नहीं, बहुत सारे लोगों के साथ. ये हमारा टाइम करने का साजेशन, समुदर अधीर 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 अधीर, समुदर, समुदर के, समुदर के टच से लेए, बहार ले सर दक्रों हाडवा स्वाजी प्लीच अधीर अधीर, समुदर के टच से लिए, उस्थीर अधीर बाती खुदो आधीर साथ ह्रावात प्लीच अधीर अधीर हुद्रू है, समुदर के टच से ले परहें, तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद किराहुल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हूं और जब वो मुझे से पूछते थे शुरुआत में मुझे मेरे मुझे से जवाब नहीं निकलता शायद मुझे ही नहीं मालूम था कि मैंने यह यात्रा क्यों शुरू की जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ मैं सोच रहा था मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूं समझना चाहता हूं लोगों के बीच में जाना चाहता हूं मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी जिस चीज से मुझे प्यार तर था जिस चीज के लिए मैं मनने को त्यार हूं जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूं जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गाली खाई उस चीज को मैं समझना चाहता था ये है क्या जिसने मेरे दिल को इतनी आप रनिंग कमेंटरी बंद करोने तो हम भी चलो करेंगे जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था उसको मैं समझना चाहता हूं शुरुआत में जैसे मैंने शुरू किया सालों से मैं हर रोज आठ दस किलोमेटर दोड़ता हूं तो मेरे दिमाग में था कि अगर मैं दस किलोमेटर दोड़ सकता हूं तो पच्चिस किलोमेटर चलने का क्या मतलब कोई बड़ी बात नहीं है कि मैंने सोचा था आज मैं उस भावना को देखूं तो वो अहंकार था कि मैं ये कर सकता हूं ये कुछ नहीं है तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था मगर मगर भारत अहंकार को एक गम मिटा देता है एक सेकंड में मिटा देता है तो हुआ क्या दो तीन दिन में मेरे घुटने में दर्थ शुरूँ किया पुरानी इंजरी थी और जबर्दस दर्थ हर रोज मैं उठू और मेरे घुटने में दर्थ हर कदम में दर्थ तो पहले दो तीन दिनों में जो अंकार था जो मतलब भेडिया जो निकला था वो चीती बने ले एकदम जो हिंदुस्ताइन को अंकार से देखने निकला था वो पूरा मापूरा अंकार गाइब हो गया और और रोज मैं डर डर के चलूं कि क्या मैं कल चल पाऊंगा ये ये मेरे दिल में डर था और जब भी ये डर बढ़ता था जब भी ये डर बढ़ता था कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शक्ती मेरी मदद कर देते हैं एक दिन मैं सेह नहीं पा रहा था एक छोटी सी लड़की आती है मुझे चिठी दे देते हैं मैंने चिठी खोली आठ साल की ती उसमें लिखा था राहूल आएम वाकिंग विद यू डोंट वारी उसने मेरे पैर में चोट देखी और उसने अपनी शक्ती मुझे देगी सिर्फ उसने नहीं लाको लोग में और शुरुआत में जब मैं चल रहा था कोई किसान आता था कोई किसान आता था मैं एक दम उसको पहले उसको अपनी बात बताता था कि आपको ये करना चाहिए आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए मगर इतने लोग आए हजारों लोग आए कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया बोली नहीं पाया क्योंकि इतने लोगों से बोलना था और एक सनाटा सा चाह गया भीड की आवाज थी भारत जोडो भारत जोडो भारत जोडो और जो मेरे से बात करता था उसकी आवाज में सुनता गया हर रोज सुबह छे बजे से राच साथ आठ बजे तक आम आदमी गरीब अमीर बिजनसमेन किसान मजदूर सब के आवाज आ रहो आ रहो आ रहो आ रहो आ रहो आ रहो आ आप आप कल से रुके हैं अब थोड़ा और रुक लाओ पाश्दार मिन रुक जाओ तो ये चलता गया मैं बात सुनता गया और फिर मेरे पास एक किसान आया और किसान ने हाथ में रुई पकड़ी हुई थी और उसने मुझे कहा उसने का उसने मुझे कहा मेरे आँक मेंदेकर उसने मुझे अपना वह रुई रुई का बंडल दिया और उसने कहा राहुल जी यही बचा है मेरे खेट का मेरे खेट का यही बचा है और कुछ बचा नहीं है मैंने उससे जो मैं नॉर्मली सवाल पूछता था भाईया आपको भीमा का पैसा मिला वो पूछा भीमा का पैसा मिला वो पूछा और किसान ने मेरा हाथ पक्रा किसान मुझे कहता है कि नहीं राहूल जी मुझे भीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझसे छीन लिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझसे बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँखों में शरम थी जब वो अपनी बीबी से बात करता था वो शरम मेरे आँखों में आई जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाई और उसके बाद यात्रा बिलकुल बदल गई मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के आवाज सुनाई देती जो मेरे साथ बात कर रहा था उसका दर्द उसकी चोट उसका दुख मेरा दुख मेरी चोट मेरा दर्द बन गया बाई और बहनों लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग-अलग भाशाएं है कोई कहता है ये जमीन है, मिट्टी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाई और बहनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की आवाज है इस देश के लोगों का दर्द है दुख है गटिनाया है और अगर हमें इस आवाज को सुनना है तो हमारे दिल में जो अहमकार है हमारे जो डिजायर्ज है हमारे जो सपने है हमारे जो सपने है उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान की आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देती है अब आप कहोगे ये बात मैंने non confidence motion में क्यों रखती इसका क्या मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले हैं क्योंकि बाई और बेहनो अधियर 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 अधिय है आप हमको फिर बस रोकेगा तो स्पीकर सर भारत एक आवाज है भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस आवाज को सुनना चाहते हैं हमें अहंकार को नफरत को मिटाना पड़े स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनेपूर गया हमारे प्रद्रान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्यूंकि उनके लिए मनेपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनेपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई ये है कि मनेपूर नहीं बचा है मनेपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनेपूर को आपने बाट दिया है तोड दिया है मैं मनेपूर में रिलीफ कैंप में गया रिलीफ कैंप में आज आ रहा हूँ मनिपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाओं से बात थी जाहिं रिलीफ कैंप में परके लिखेंगे दान मंत्री की बात रिक रिक रागे इस वेखेंगे मैं मनेपूर गया और मनेपूर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आपके साथ पाट सी साथ स्पीकर सार एक-एक मंत्री बोलने एक-एक मंत्री खड़े होके बोलने एक-एक मंत्री खड़े होके ऐसे करे एक-एक मंत्री खड़े होंगे तो पूरे सांसत खड़े होंगे यह पे मैं बहुत सारी मैंनां से बात किया मगर मैं आपको दो उधारन देना चाहता हूँ, एक महीला मुझे कहती है, मैंने क्या चृता सा बेटा, एक ही बच्चा था मेरा, मेरे सामने मेरे अँखों के सामने, उसको गोली मारी है, मैं पूरी रात आप सोचिए आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूप नहीं जूप आप बोलते हो जूप मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा, मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था, वो मैंने छोड़ दिया मैंने उससे पूछा, कुछ तो लाई होगी कहती है, नहीं, सिर्फ मेरे जो कपने हैं ये मेरे पास हैं है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है यही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधारन एक और उधारन दूसरे कैम्प में में एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या हुआ तुम्हारे साथ और जैसे ही मैंने यह सवाल पूछा जैसे ही मैंने यह सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते महिला का दर्द जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुम्हारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कापने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा और वो बेहोश हो गई मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गई तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिये हैं स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हत्या की है सिरफ मनिपूर के नहीं हिंदुस्तान की हत्या की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मौडर किया है अरे दो भाग किया हैं जाब करेजिए अरे देटिस्तान के किया है कि माने समी सदेश्दा का हुआ शांगती रखें प्लीज फ्लीज मनिपूर क्या भूल राय खिर्फ जिए आप्राइब निया हुआ हाँ उन पिश्चा को टॉटिस की। जाए लोगों को नॉटिस में लेटिया हुय है! इस की जाए वीड़र कॉंडेस बाती है. राहु गांदी को पापी बंगा चाहिए! राहु गांदी का कॉंडेस बाती है! चाहिए खीर पोट मन हमारीं और लाव जान किया है। करता है। पाशन निसार आचाहे है, आप आप पाशनि सुना छाखिए। भर पेटये, पिरीच बेठिये, फ्लीक बेठिये, पिरीच से पाफिभ司 पा थेठेटूividadeux, पिरीच आग। प्लीज बेठिये प्लीज बेठिये प्लीज बेटिये, प्लीज बालू जी, प्लीज बालू जी, प्लीज बालू जी, प्लीज एक मिट, एक मिट प्लीज, प्लीज बेटिये, मान्य सदक्षगन, जिस तरीके का विहार आप टेबिल परातर कर रहे हैं, इस तरीके से शचर निचलेगा, ये तरीका ठीक हुए है, जलत तरीका यह नो ऐसे सदन चलने वाला नहीं है जो माने सदेश्य टेबिल पाया है उनके खिलाब कारवाई होगी बेटिये आप भी बेटिये आप भी बेटिये माने मंत्री जी भारत माता प्लीज बेटिये मैं बहुत शांती से सुन रहा हूँ इसका तरीका यह नहीं है उचीतों कि आप टेबिल पर आएं नहीं गलत गलत तरीका यह आप आप जैसे मैंने जैसे मैंने अपनी जैसे मैंने बाशन के शुरुआत में बोला भारत एक अवाज है भारत हमारी जंता की अवाज है दिल की अवाज है उस अवाज की हत्या आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हत्या आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हट्या की है आप देश द्रोही हो आप देश भग नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश द्रोही हो आपने देश की हट्या मनिपूर में की बीच, प्लीच, ये प्लीच, फलीच बैठीए प्लीच, प्लीच बैठीए, अब सवाल उक्ता है, आप बैठना चाहते हैं, नीवाटया कीए है, वौरादब साहती है मनिपूर में मनिपूर के लोगों के दिल में तो सवाल उठता है एक मिट आप भी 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 आ आप भारत माता के रख्वाले नहीं हो। प्लीज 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 देखिये माने सदेश्टिकर्ण प्लीज प्लीज माने सदेशगन भारत माहमारी मा है हमें सदन में बोलते समेश सहीं बरतना चीए मैं मनिपूर में अपनी मा की हत्या की बात कर रहा हूँ मैं आदर से बोल रहा हूँ आपने मेरी मा की हत्या की मनिपूर में एक मेरी माँ यहां बेटी है, दूसरी माँ को आपने मनिपुर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे, तब तक आप मेरी माँ की हदिया कर रहे हूँ अगर नरेन्र मोधी जी हिंसा के अवाज नहीं सुनते हैं, अगर हिंसा के दिल की आवाज नहीं सुनते हैं, तो किसकी आवाज सुनते हैं दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं और इसलिए सुनते हैं आपका गलत तरीका है। आप इस तरीके में अब बात करिए लेकिन इस तरीके से पोष्टिया लाना ये उचित नहीं है किसी तरीके से रावन, रावन दो लोगों की सुनता था, रावन दो लोगों की सुनता था, मेगनाथ और कुम्बकरण, वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं, अमिद शाह और अदानी, बाई और भेडों, लका को, लका को हनुबान ने नहीं चलाय था, लका को रावन के आहंकर ने चलाय था, प्लेज माने सदेशे, आप सही हमित बोलें, आप ये सदा ने हैं, आप तरी के से बोलें माने सदेशे, पुरे देश में करसिन चमद पेक रहे हो उगजाभान शुलेश, तो एन उगण परू अगजिये।